जय हिंद गाइस, कैसे हैं आप लोग? आशा करती हूँ कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे। मैं लकी आप लोगों का अपने यूट्यूब चैनल पे एक बार फिर से स्वागत करती हूँ। गाइस बहुत बड़ी खुशखबरी है और आज मैं आप लोगों को बहुत बड़ी खुशखबरी देने वाली हूँ। वीडियो को पूरा केयरफुली और एकदम पैसेंसफुली देखना है और अगर मेरे चैनल पे आप नए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना। आज की वीडियो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग रहने वाली है और देखो बहुत सारे लोग ऐसे थे जिनको मतलब जिनको वर्दी की चाहत है, जो मतलब पुलिस के यूनिफॉर्म में खुद को देखना चाहते हैं, लेकिन उनकी जो हाइट है वो हाइट कम रहने की वजह से वो लोग अपना सपना को मतलब बीच में ही छोड़ देते थे। जब हाइट ही नहीं थी तो डिस्क्वालीफाइड कर दिया जाता, तो इसलिए वो अपना ड्रीम को पूरा ही नहीं कर पाते थे। लेकिन उन लोगों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है, वो चाहे गर्ल्स हो या बॉयज़। तो आज मैं बहुत बहुत तमाम बातों की जानकारी, बहुत सारी चीज़ों की जानकारी आपको इस वीडियो में देने वाली हूँ। वीडियो को पैसेंसफुली पूरा देखना है आपको। तो दोस्तों मैं सबसे पहले बात करूँगी Jharkhand Police की वैकेंसी की। लगभग पाँच हज़ार पोस्ट, उनचास सौ उन्नीस पोस्ट को लेके ये वैकेंसीज आई हैं Jharkhand Police. जी हाँ दोस्तों, उसमें सबसे बड़ी बात यह है कि उसमें हाइट का जो रिक्वायरमेंट है ना, लड़कों का 160 सेंटीमीटर है और लड़कियों का 148 सेंटीमीटर। तो जो लड़कियां Bihar Police में 155 जिनका नहीं पूरा हो पा रहा था, जो छट जा रही थी, जिन्होंने फॉर्म तो फिल कर दिया था लेकिन डर रही थी कि मेरा एक सौ बावन सेंटीमीटर है, अब मैं क्या करूं, छट जाऊंगी, या बहुत तमाम बातों का डर रहता था, तो उन लोगों के लिए एक बात मैं बता देना चाहूँगी कि भाई आप लोगों को टेंशन करने की ज़रूरत नहीं है। तो भाई आप लोगों को टेंशन करने की ज़रूरत नहीं है। वहाँ पर जो हाइट का रिक्वायरमेंट है Jharkhand Police में, तो उसमें 160 सेंटीमीटर जेंड सॉरी मेल कैंडिडेट का और फीमेल कैंडिडेट का 148 सेंटीमीटर है। तो ये तो बहुत बड़ी खुशखबरी है। इतना कम हाइट मैंने अभी तक किसी भी पुलिस की वैकेंसी में मैंने देखा ही नहीं। मैं तो सुन के शॉक्ड हो गई कि किसी पुलिस वैकेंसी में इतना कम हाइट का रिक्वायरमेंट। तो जी हाँ दोस्तों, Jharkhand Police में है। तो सबसे बड़ी खुशखबरी आप लोगों के लिए है। दूसरी सबसे बड़ी खुशखबरी मैं आपको ये बताऊंगी कि इसमें पहले रिटन एग्जामिनेशन नहीं, पहले होगा Physical. ठीक है दोस्तों, सबसे पहले इसमें Physical एग्जाम होगा, उसके बाद रिटन होगा, उसके बाद मेडिकल होगा, उसके बाद ज्वाइनिंग होगी। कितनी बड़ी खुशखबरी है देखो, सबसे पहले Physical होगा और Physical में क्वालिफाई करोगे तो फिर रिटर्न देने जाना है आपको, फिर मेडिकल होएगा। ठीक है, और Physical का भी सबसे नॉर्मल फंडा है। नॉर्मल फंडा ये है कि एक घंटा में लड़कों को एक घंटा में 10 किलोमीटर की रनिंग करवाई जाएगी। उसमें जो क्वालिफाई होंगे तो बस उनको रिटर्न के लिए सिलेक्ट कर दिया जाएगा। और वहीं पे लड़कियों का जो है आधे घंटे में आपको 5 किलोमीटर की रनिंग क्वालिफाई करनी है। लड़कों को दस किलोमीटर की रनिंग एक घंटा में सीधा फंडा है। देखो एक घंटा में दस किलोमीटर रनिंग बॉयज़ का और गर्ल्स का जो है आधे घंटे में पाँच किलोमीटर रनिंग क्वालिफाई करनी है। यही है Physical Jharkhand Police का और कितना ही अच्छा है, बहुत ही ज़्यादा बढ़िया गुड न्यूज़ है आप लोगों के लिए। आप लोग ज़रूर फॉर्म फिल करें, Jharkhand Police का फॉर्म आ चुका है पाँच हज़ार पोस्ट को लेके। और फॉर्म अप्लाई का फ़ी पता है कितना है? जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस के लिए मात्र सौ रुपये और एससी एसटी के लिए मात्र पचास रुपये। आप लोग अभी जाके फॉर्म अप्लाई करें, देर ना करें। आप लोगों के लिए ये गोल्डन चांस है। अगर वर्दी में खुद को देखना चाहते हैं तो आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा गोल्डन चांस है भाई। और सबसे बड़ी खुशखबरी तो ये है कि पहले इसमें Physical है फिर रिटन है। तो जाके अभी तुरंत आप फॉर्म अप्लाई करें और अभी जाके तुरंत फॉर्म अप्लाई करें और दौड़ की तैयारी करें और Jharkhand Police का फॉर्म ज़रूर भरें। और पाँच हज़ार वैकेंसीज है, मतलब छोटा सा स्टेट है, कोई ऐसा नहीं है कि बिहार जैसा और उत्तर प्रदेश जैसा बड़ा है, छोटा सा स्टेट है, इसके लिए काफ़ी ज़्यादा वैकेंसीज है, पाँच हज़ार वैकेंसीज है। तो इसमें अदर स्टेट वाले पूछते हैं कि क्या अदर स्टेट वाले फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं कि नहीं। एकदम फॉर्म अप्लाई करेंगे अदर स्टेट वाले, आप लोग भी कर सकते हैं। हाँ, लेकिन ये रहेगा कि आप लोग अगर किसी कैटेगरी में O B C, S C, S T, तो आप लोग उधर से फाइट नहीं करोगे, फिर आपको जनरल कैटेगरी से फाइट करनी पड़ेगी वहाँ पे। तो आपका जो कैटेगरी है वो काम नहीं आएगा वहाँ पे, वहाँ पे आपको जनरल कैटेगरी से फाइट करनी पड़ेगी। तो क्या हो गया यार, तो आप लोग आराम से फॉर्म भरे, किसी भी स्टेट से है, वेस्ट बंगाल, बिहार, यूपी, राजस्थान, मध्य प्रदेश, कहीं से भी है ना आप, तो भारत के किसी भी स्टेट से हैं तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। और इस फॉर्म को अप्लाई ज़रूर करें, गोल्डन चांस है, इसको छोड़ना नहीं है भाई। भारत के किसी भी कोने से हैं तो इस फॉर्म को ज़रूर अप्लाई करें और एक बार खुद को मौका दें और अभी से रनिंग की तैयारी करें, जाके अभी फॉर्म अप्लाई करें। मात्र सौ रुपये फ़ी है यार, इतना कम फ़ी तो मैंने ये एसएससी वगैरह में ही देखा था, सेंट्रल वाला में, उसके अलावा स्टेट पुलिस में तो इतना कम फ़ी कभी देखा ही नहीं था। तो भाई जाके आप लोग अभी अप्लाई करें और उसके बाद अपना जो ड्रीम है वर्दी पाने का, उस उस ड्रीम को पूरा करें। और पढ़ाई पढ़ाई का टेंशन बाद में होगा, पहले रनिंग हो जाएगा भाई, अभी जाके फॉर्म अप्लाई करो आप। और Jharkhand Police में पहले होता था ना, मैंने भी फॉर्म भरा था Jharkhand Police का, एक बार मैंने भी एग्ज़ाम दे रखा था Jharkhand Police का। तो भाई उस मतलब एक्सपीरियंस के हिसाब से बता रही हूँ, उसमें पहले ऐसा होता था ना कि आपको डिस्ट्रिक्ट प्रेफरेंस सेलेक्ट करने पड़ते थे। जैसे कि पैरामिलिट्री में होता है ना, B S F, C I S F, Assam Rifles, I T B P, सबको सिलेक्ट करना पड़ता है जो आपको शुरू में किस हिसाब से मतलब आ, चाहिए, है ना। तो उसी टाइप से पहले होता था कि आपको डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करने पड़ते थे, लेकिन इस बार ऐसा कुछ वैसा फंडा नहीं देखने को मिला है। तो गाइस अभी आप अपना समय बिल्कुल बर्बाद ना करें, जाके फटाक से फॉर्म भराएं भरें और अपने आप को एक जो ये जो गोल्डन चांस मिला है ना आपको खुद को खुद को साबित करने का गोल्डन चांस है, ज़रूर खुद को प्रूफ करें और जल्दी से फॉर्म भरें और तैयारी में लग जाएं। और Jharkhand Police का जो रिटन एग्जामिनेशन है ना भाई, तो कुछ ज़्यादा हार्ड नहीं होता है और कुछ उतना ज़्यादा हार्ड नहीं होता है। उसके लिए मैं बुक सजेस्ट कर दूंगी। अभी तो बस एन सी ई आर टी पढ़ते रहना है। इधर अगर आपने Bihar Police का भी फॉर्म भर रखा है तो उसकी भी प्रिपरेशन करते रहो और उधर Jharkhand Police का फॉर्म अप्लाई करो और दौड़ में ज़रूर जाएँ। एक घंटा में दस किलोमीटर दौड़ना है लड़कों को और लड़कियों को आधे घंटे में पाँच किलोमीटर रनिंग क्वालिफाई करना है। यही सीधा सा फंडा है, यही Physical है उसका Jharkhand Police का, ठीक है। और, और इसका दौर जो है ना वो झारखंड में ही होगा, तो आप लोग को वो भी प्रिपेयर होके रहना है। झारखंड में इसका दौर कराया जाएगा। तो जाके गाइज अभी, अभी जा, आपके पास टाइम है ना, तो भाई जाके अभी फॉर्म अप्लाई करें, ज़्यादा सोचे विचारे नहीं, और Jharkhand Police का फॉर्म अप्लाई करें और ख़ुद को एक मौका दें। तो गाइस अब रही बात रिटन एग्जामिनेशन की, तो रिटन एग्जामिनेशन में एन सी ई आर टी जैसे आप पढ़ते हो, Bihar Police की तैयारी करते हो, यूपी पुलिस की तैयारी कर रहे हो, तो वैसा ही जी के जी एस तो सब एग्ज़ाम रहते हैं, तो भाई उसमें हिंदी के भी पेपर रहते हैं, तो सब चीज़ मिला के है ना, हिंदी तो हम लोग का ये ऑफिशियल लैंग्वेज है तो उतना दिक्कत नहीं होता है। बाकी जो है ना जी के जी एस वगैरह एन सी ई आर टी को पढ़ते रहो। मैंने दिखाया था बुक एन सी ई आर टी का सार संग्रह, उसको पढ़ते रहो। अगर उसमें से क्वेश्चन नहीं आया ना, Bihar Police हो, यूपी पुलिस हो या फिर एसएससी हो, तो फिर बताना मुझे भाई। वो जो बुक है ना वो रामबाण बुक है, ठीक है। तो वो जो बुक है रामबाण बुक है, उस बुक को आप अपने पास ज़रूर रखना है, एन सी ई आर टी का सार संग्रह। मैं बार बार एक ही बुक सजेस्ट कर रही हूँ भाई, एन सी ई आर टी का सार संग्रह ज़रूर पढ़ें और हंड्रेड टेन परसेंट उसमें से क्वेश्चन आएंगे और आपका क्वेश्चन उसमें से पूछा जाएगा। एन सी किसी भी एग्जाम्स की आप प्रिपरेशन कर रहे हो, Jharkhand Police, Bihar Police, Bengal police, Kolkata या राजस्थान पुलिस, किसी भी पुलिस की आप तैयारी कर रहे हो, यूपी पुलिस की, तो एन सी ई आर टी का बुक ज़रूर पढ़ें और उसमें से क्वेश्चन, बहुत सारे क्वेश्चन उसमें से पूछे जाते हैं, आप ज़रूर पढ़ें। यहाँ तक कि Bihar SI के पीटी में भी उसमें से क्वेश्चन पूछे गए थे। और अगर हाँ Jharkhand Police से लेके और भी कुछ अगर आपके मन में कुछ सवाल चल रहा होगा तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करें, मैं उसका रिप्लाई ज़रूर करूँगी। और कल फिर एक Video लाऊंगी Jharkhand Police से रिलेटेड और भी बहुत सारी बातें बताऊंगी उसमें जानने के फ़ायदे आपको। और कल फिर मॉर्निंग में Video आएगी, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।